हेलो एवरीवन, मेरा नाम है Atin Randhawa. आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel Himachali vlogger Atin Randhawa पे। आज मैं आपको कांगड़ा की 10 पॉपुलर प्लेसेस बताने वाला हूं जहां पे आप घूम सकते हो 2020 में। सबसे पहले हम नीचे से शुरू करते हैं, लास्ट प्लेस से। 10वें नंबर पे है हमारी लिस्ट में परागपुर विलेज। परागपुर विलेज जो है हिमाचल का फर्स्ट हेरिटेज विलेज बना है और बहुत ही सुंदर विलेज है, ये आप फोटोज में देख सकते हो। 9th number पे हमारी लिस्ट में है बंगलामुखी माता का मंदिर। जब कांगड़ा से हम देहरा के लिए जाते हैं तो रास्ते में आता है, ऑन रोड ये मंदिर आपको दिख जाएगा। बहुत ही बड़ा मंदिर है। कांगड़ा से देहरा जाते वक्त राइट साइड पे आपको ये दिखेगा और बहुत ही बड़े बड़े लोग, बहुत ही अमीर अमीर लोग यहाँ पे आते हैं, हवन करवाते हैं। बहुत ही मानता है इस मंदिर की। मेरी बाकी जो व्लॉग्स हैं, जो ट्रैवल व्लॉग्स हैं, उसमें मैंने ये काफी बार ये मंदिर जाते जाते आपको दिखाया भी है। 8th number पे हमारी लिस्ट में है पोंग वैली, या जिसको हम कहते हैं महाराणा प्रताप सागर। ये जो पोंग डैम है, जो कांगड़ा का बहुत ही बड़ा डैम है, उसका जो रिजर्वायर उसका नाम है महाराणा प्रताप सागर। पोंग डैम के ऊपर तो आपको रुकने की अनुमति नहीं मिलेगी, वहां पे ना आप रुक सकते हो ना फोटोग्राफी कर सकते हो, लेकिन जो इसका रिजर्वायर है वहां पहुंचने के बहुत सारे रास्ते हैं, बहुत सारे विलेजेस में से होकर जा सकते हो और बहुत अच्छी लोकेशन है। पीछे पानी पानी, बहुत वाइड एरिया में। 7 नंबर पे हमारी लिस्ट में है चामुंडा माता मंदिर। चामुंडा माता मंदिर पे बहुत ही एक पुराना मंदिर है। पहले ही जो शुरू में ये मंदिर एक पहाड़ी के ऊपर हुआ करता था, जहां पे जाने के लिए ट्रैकिंग करनी पड़ती थी, हर किसी का वहां पे पहुंचना पॉसिबल नहीं होता था। तो बाद में ये मंदिर जो है नीचे बना दिया गया, जो बाणगंगा रिवर है उसके बैंक पे। तो ये मंदिर की लोकेशन बहुत ही सुंदर है, साथ में से बाणगंगा नदी बहती है, तो बहुत ही अच्छी लोकेशन है ये। 6 नंबर पे हमारी लिस्ट में है बैजनाथ टेम्पल। जब हम कांगड़ा से जोगिंदर नगर की तरफ को जाते हैं तो पालमपुर से अगला जो टाउन आता है वो बैजनाथ आता है। वहां पे ये एक बहुत ही बड़ा शिव मंदिर है, एंशियंट शिव मंदिर है। कहा जाता है कि जब रावण ने शिवजी जी से वरदान मांग के शिवलिंग ले लिया था, तो जब वो शिवलिंग रखा था वो यहाँ पे बैजनाथ में ही रखा गया था। तो ये उस टाइम का मंदिर बना हुआ है। 5वें नंबर पे हमारी लिस्ट में है बीर बिलिंग। बीर बिलिंग एक बहुत ही अच्छी लोकेशन है उनके लिए जो पैराग्लाइडिंग करना चाहते हैं। आपने वो वीडियो तो देखी ही होगी जिसमें वो कहता है कि 500,000 ज्यादा ले ले लेकिन लैंडिंग करवा दे। बहुत वायरल हुई थी ना वीडियो। अगर आप भी वैसे ही कुछ करना चाहते हो तो बीर बिलिंग जरूर जाना, वहां पे आप पैराग्लाइडिंग का मजा ले सकते हो।
फोर्थ नंबर पे हमारी लिस्ट में है मैक्लोडगंज। मैक्लोडगंज जो है वो पॉपुलर है क्योंकि यहाँ पे बहुत ज्यादा जो पॉपुलेशन है वो तिब्बतियंस की है, बहुत ज्यादा तिब्बतियंस है यहाँ पे। बहुत सुंदर मार्केट है मैक्लोडगंज की। यहाँ पे आपको तिब्बतियन मोनेस्ट्री भी देखने को मिल जाएगी और बहुत ही सुंदर मार्केट है यहाँ पे, आपको बहुत ही अच्छा अच्छा सामान मिल सकता है आप अगर खरीदना चाहते हो तो। अब मैक्लोडगंज की बात हो ही रही है तो तीसरे नंबर पे हमारी लिस्ट में है भागसूनाग। भागसूनाग जो है वो एक टेम्पल का नाम है और उसके जस्ट सामने एक स्विमिंग पूल है, मतलब जहाँ पे लोग बहुत ही अच्छा एंजॉय करते हैं, फ्री में स्विमिंग करते हैं और पूरा एंजॉय करते हैं। पहाड़ों से पिघला हुआ ठंडा ठंडा पानी आता है और मतलब सर्दियों में भी कुछ लोग उसमें उतर जाते हैं एंजॉय करने के लिए। और वहां से पैदल चलकर जाएं, कुछ 1 किलोमीटर की थोड़ी सी चढ़ाई है, वहां पे जो है वाटरफॉल है भागसूनाग का। बहुत ही सुंदर जगह है ये फोटोग्राफी के लिए और एंजॉय करने के लिए। हमारी लिस्ट में दूसरा नंबर है मसरूर टेम्पल का। मसरूर टेम्पल पांडवों के टाइम का एक टेम्पल है जो कि पांडवों ने बनाया था पत्थर को काट काट कर। एक ही पूरे पत्थर से ये पूरा टेम्पल बनाया गया था। और यहाँ पे बहुत ज्यादा टूरिस्ट नहीं आते क्योंकि ये थोड़ा इंटीरियर में पड़ जाता है। तो बहुत ही सुंदर जगह है ये भी देखने वाली। और हमारी लिस्ट में पहले नंबर पे जो जगह वो है कांगड़ा का किला फोर्ट, कांगड़ा फोर्ट। अगर आप कांगड़ा आए हो और कांगड़ा फोर्ट में नहीं गए तो आप कांगड़ा नहीं घूमे, ये नहीं कह सकते कि आप कांगड़ा घूमे हो। कांगड़ा फोर्ट जो है मेन सिटी के बिल्कुल पास में ही है, जो यहाँ पे भी बहुत ज्यादा टूरिस्ट नहीं आते, थोड़ी सी टिकट लगती है यहाँ पे अंदर घूमने के लिए। और बहुत ही सुंदर ये किला बनाया गया है। कांगड़ा फोर्ट जो है ये कांगड़ा के राजा जो हरिचंद हुए थे मुगलों के टाइम पे, उन्होंने बनवाया था। और ये जो संगम है दो रिवर्स का, बानगंगा और मांझी, उसके संगम पे बनाया गया। तो यहाँ से पूरा कांगड़ा आपको दिखता है और दूसरी साइड पे नदी का संगम दिखाई देता है। तो बहुत ही सुंदर लोकेशन है ये भी विजिट करने के लिए। यहाँ पे आप फोटोग्राफी कर सकते हो, कोई मनाही नहीं है फोटोग्राफी वगैरह की, और आप पूरा एंजॉय करोगे जब भी आप यहाँ पे जाओगे। तो आप मेरे को बताओ कैसी लगी आपको ये 10 प्लेसेस घूमने के लिए, और आप कौन कौन सी जगह यहाँ पे घूम चुके हैं मेरे को कमेंट करके जरूर बताओ। और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर कर देना। बाकी मिलते हैं किसी अच्छी सी वीडियो में नेक्स्ट टाइम, तब तक के लिए बाय।